हेलो स्टूडेंट, लास्ट डे हमने व्यंजन, स्वर के ये और इनकी मात्राएं, ये सब चीज़ें हमने पढ़ा था। ओके, सो कल हमने इसकी कुछ एक्सरसाइज की थी। आई होप आप लोगों ने क्वेश्चन आंसर कर लिए होंगे। ओके, नहीं किए होंगे तो मैं आपको अभी इस वीडियो में भी दिखाऊंगी। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, गा नंबर। ओके, ह्रस्व और दीर्घ स्वर छांट कर लिखो। ये आपको ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर दोनों मिक्स दिए हुए यहाँ पर आपको ये छांट कर इनके सामने अलग अलग लिखने हैं। तो देखिए ह्रस्व स्वर क्या क्या है। ह्रस्व स्वर आ, ई, उ और ऋषि। ओके, उसके अलावा दीर्घ स्वर है बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, आई, ओ और औ। ओके, सो ये ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर को हमने अलग अलग किया। ओके, नेक्स्ट देखिए घ नंबर, सही शब्द छांट कर खाली स्थान भरो। ओके, फर्स्ट देखिए, व्यंजन के साथ जुड़ने वाले स्वर के रूप को खाली स्थान कहते हैं। मात्रा। क्या कहते हैं हम? मात्रा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे मात्रा। ओके, व्यंजन के साथ जुड़ने वाले स्वर के रूप को हम मात्रा कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, एक से अधिक व्यंजनों से मिलकर बने वर्ण को संयुक्त व्यंजन क्या कहते हैं हम? संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। ओके, संयुक्त व्यंजन कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, स्वरों की संख्या होती है ग्यारह। ओके, विसर्ग का चिन्ह कैसा होता है? विसर्ग का चिन्ह ये दो ऐसे डॉट ऐसे। ओके, नेक्स्ट, व्यंजन वर्णों की संख्या, जैसे स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, उसके अलावा जो भी शेष बचते हैं वो व्यंजन कहलाते हैं। तो उसके अलावा व्यंजन कितने हैं? Thirty five. Okay, thirty five व्यंजन वर्ण हैं। ओके, सो ये हमारे एक्सरसाइज कंप्लीट हुई वाली। अब नेक्स्ट देखिए जो आप लोगों को करना है। ओके, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। ओके, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको ये देखना है कि कौन सा सही है। छ, त्र, ज्ञ एंड श्र क्या है? व्यंजन, स्वर, संयुक्त व्यंजन एंड शब्द।
तो क्या आएगा इसमें? संयुक्त व्यंजन। सो, आप लोगों को ये खुद से ही करना है। ओके, ये विकल्प। और इसके अलावा आपका होमवर्क है ये देखिए रचनात्मक कार्य का का नंबर आ से ज्ञा तक के वर्ण पूर्ण करो। ये तो बहुत इजी है। ओके, सो आ के बाद आ, ई, ई, उ, तो आपको ये जो भी छूटे हुए वर्ण दिए हैं इनको आपको पूरा कंप्लीट करना है। Okay, so now your homework. Okay, and complete your fair notebook. Okay students, yes, आपको ग्रामर की कॉपी में आपको जो उसी में आपने पार्ट बनाया था उसमें आपको ये नहीं करना है। ओके, ये आपको ओनली बुक में फिल करना है। आपको ग्रामर की कॉपी में ओनली क्वेश्चन आंसर करने हैं। Okay students, okay, bye bye.